हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का RVeduTube में। तो फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के लिए जो क्वेश्चन लेकर के आया हूँ, ये क्वेश्चन class 9th की मैथ से चैप्टर नंबर 6 lines and angle से लिया गया है। ये एक्सरसाइज 6.1 का क्वेश्चन नंबर 5 है। इस वीडियो में हम इस क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे। आप बस वीडियो को ध्यान से देखिए, अंत तक देखिए। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, दोस्तों को भी शेयर कीजिए। चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर आपकी कोई क्वेरी है तो मुझे कमेंट बॉक्स में राइट कर सकते हैं। चलिए देखते हैं इस क्वेश्चन का सोल्यूशन क्या होगा। क्वेश्चन इन फिगर 6.17, देखो ये जो फिगर है ना वो यही वाला फिगर है। POQ is a line, देखो POQ एक लाइन है, ray OR is perpendicular to line PQ। देखो ये हमारे पास OR रेज है, PQ पर perpendicular है। OS is another ray lying between rays OP and OR। देखो ये OS जो है एक दूसरी रेज है जो OP और OR के बीच में लाई कर रहा है। प्रूव दैट, तो हमें ये चीज प्रूव करना है क्या, एंगल ROS, देखो एंगल ROS कौन सा है, ये है angle ROS is equal to half angle QOS। देखो QOS ये पूरा एंगल है माइनस एंगल POS। तो देखो POS ये वाला एंगल है, ठीक है। कोई भी क्वेश्चन सॉल्व करने से पहले हम लिखते हैं गिवन। क्या राइट करते हैं, गिवन। तो गिवन जो होता है वो हम इसी से राइट करते हैं, ये जो हमें दिया गया है क्वेश्चन इसी से राइट करते हैं। तो सबसे पहले तो हमें एक लाइन दिया गया है POQ। Let POQ is a line, okay. अब यहाँ पर देखो OR जो है वो perpendicular है PQ के, यहाँ पर लिखेंगे OR is perpendicular to PQ। ये बेसिकली perpendicular का साइन है, तो लंबा ना लिख के आप छोटे में राइट कर सकते हैं। And OS is another ray lying between rays OP and OR। Okay, ये हमारा गिवन हो गया। मैं इसे फिर से पढ़ देता हूं। Let POQ is a line, OR perpendicular to PQ and OS is another ray lying between rays OP and OR। ये हमारा क्या हो गया, गिवन हो गया। अब गिवन के बाद हम जो दूसरा हेडिंग डालते हैं वो डालते हैं टू प्रूव। क्या डालते हैं, टू प्रूव।
आप इसको प्रूफ दैट भी लिख सकते हैं, ठीक। तो इसमें हमें यही प्रूव करना है, तो वापस से हम यही चीज राइट कर देंगे। Angle R O S is equal to one by two under bracket angle Q O S minus angle P O S, ठीक। यही हमें प्रूव करना था, वो हमने लिख दिया। अब हम अपना थर्ड हेडिंग स्टार्ट करेंगे, प्रूफ। तो अब हमारा थर्ड हेडिंग हो जाएगा प्रूफ, ठीक है। जैसे कि देखो ये हमारा PQ है और ये हमारा OR है, तो अगर ये 90 डिग्री होगा तो ये भी 90 डिग्री होगा। यहाँ पे लीनियर पेयर एंगल की प्रॉपर्टी लगाएंगे, तो यहाँ पे लिखेंगे H O R perpendicular to PQ, we have as O R perpendicular to PQ we have angle ये वाला P O R plus angle ये R O Q, R O Q is equal to 180 degree, क्योंकि लाइन पे बना एंगल क्या होता है 180 डिग्री के इक्वल होता है। लीनियर पेयर एंगल क्या होता है 180 डिग्री के इक्वल होता है। अब ये आर ओ क्यू आपको 90 डिग्री दिया गया है, तो हम यहाँ पर पुट करेंगे angle P O R plus 90 degree is equal to 180 degree. अब आप ध्यान से देखो, इधर ये क्या है प्लस है, तो उधर जाके क्या हो जाएगा माइनस, तो इसको उधर भेज देंगे तो इधर हो जाएगा 180 डिग्री माइनस 90 डिग्री, ओके। तो फाइनली रिमेनिंग क्या बचेगा, angle P O R is equal to 90 degree. अब एक बात समझो आप, ये जो पी ओ आर है ये 90 डिग्री है, पी ओ आर यही तो हुआ। इसका मैं अगर अलग फिगर बनाऊं तो देखो ये हो गया हमारा एंगल पी ओ आर, यहां से एक रे और गई हुई है, क्या गई हुई है ओ एस, तो बताओ ये प्लस ये हो जाएगा पी ओ आर, है ना, यानी कि angle P O S plus angle R O S, इन दोनों को जोड़ेंगे तो वापस से क्या बनेगा पी ओ आर बनेगा। तो जहां पर पी ओ आर है वहां पर हम ये लिख सकते हैं क्या, एंगल पी ओ एस और एंगल आर ओ एस, बिल्कुल लिख सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर क्या करेंगे, जो पी ओ आर है ये है पी ओ आर, तो यहाँ पर ये दोनों एंगल राइट कर देंगे, angle P O S plus angle R O S is equal to 90 degree. ये हमारा इक्वेशन 1 हो जाएगा। अब ध्यान से देखना ये पी ओ एस और आर ओ एस कहां से आया, फिर से बता देता हूं। देखो P O R, P O R ये पूरा एंगल है और इसमें दो एंगल बने हुए हैं, एक बना हुआ है पी ओ एस और एक बना हुआ है आर ओ एस। तो ये पी ओ एस और आर ओ एस को जोड़ेंगे तो पूरा मिल जाएगा हमें, क्या मिल जाएगा पी ओ आर। तो वही चीज है, हमने पी ओ आर को अलग-अलग करके लिख दिया, ठीक है। तो पहले आप इतना राइट डाउन कर लो या फिर वीडियो को पॉज करके स्क्रीनशॉट ले लो।
अब देखो जिसमें हमें प्रूव करना था उसमें एक बात और कहा गया था, एंगल QOS के बारे में बात किया गया था। तो एंगल QOS ये पूरा है, यानी कि ये पूरा वाला जो है हमारा क्या है, एंगल QOS। लेकिन ये एंगल QOS दो एंगल से बना हुआ है, एक बना हुआ है ये एंगल ROS और एक बना हुआ है एंगल ROQ। ठीक है, ये हमारा एंगल कितने एंगल से बना हुआ है, दो। कौन कौन से, एक बना हुआ है एंगल ROS और एक बना हुआ है एंगल ROQ, दो एंगल से बना हुआ है। तो ये पूरा जो एंगल है QOS इन दोनों के सम के इक्वल हो जाएगा। कैसे मैं बताता हूँ। Now angle QOS is equal to angle ROS यानी कि ये वाला प्लस एंगल ROQ यानी कि ये वाला। ठीक, तो इन दोनों के सम के इक्वल है। तो अब यहाँ पर हमें ROQ की वैल्यू पता है, वो रख देंगे तो ये हो जाएगा 90 डिग्री। इधर बचेगा हमारे पास angle ROS is equal to angle QOS। अब देखो ये जो एंगल ROS है इसको इधर भेजेंगे तो ये हो जाएगा QOS प्लस है, इधर आएगा माइनस हो जाएगा, angle ROS is equal to 90 degree. ठीक, आप चाहो तो ये लाइन हटा के डायरेक्ट ये राइट कर सकते हो। ये हो जाएगा हमारा इक्वेशन नंबर 2। ठीक, ये देखो ये इक्वेशन फर्स्ट है और ये इक्वेशन सेकंड है, इन्हीं दोनों को क्या करना है, इक्वेट करा देना है। तो हम लिखेंगे from equation 1 and equation 2 we have, इसका राइट साइड 90 डिग्री है, इसका राइट साइड 90 डिग्री है, राइट साइड राइट साइड बराबर है तो left side left side equal होगा कि नहीं होगा, इक्वल होगा। तो मतलब देखो ये इक्वेशन फर्स्ट है, इसका हो जाएगा angle POS plus angle ROS is equal to ये हो जाएगा angle QOS minus angle ROS। अब ध्यान से समझना, हमको चाहिए ROS अकेला, ROS क्या चाहिए, अकेला चाहिए, तो इस वाले एंगल ROS को इधर ले आएंगे तो ये हो जाएगा एंगल ROS माइनस है, इधर आके क्या हो जाएगा plus angle ROS is equal to ये हो जाएगा एंगल QOS। अब ध्यान से देखना मैंने क्या कहा, मुझे एंगल ROS अकेले चाहिए तो POS को भी उधर भेजना पड़ेगा, ये इधर प्लस साइन के साथ है तो इधर क्या हो जाएगा माइनस साइन के साथ, angle POS angle ROS plus angle ROS कितना हो जाएगा, ये 2 एंगल ROS हो जाएगा, कितना हो जाएगा 2 एंगल ROS हो जाएगा। तो यहाँ पे लिख देंगे 2 एंगल ROS। ठीक, इस 2 को आप उधर भेजोगे तो ये हो जाएगा एंगल ROS, इधर देखो मल्टीप्लाई में है तो इधर क्या हो जाएगा डिवाइड में, क्या हो जाएगा डिवाइड में, ऐसे angle QOS minus angle POS by 2।
हमारा प्रूवेंस हो गया, लेकिन आप बोलोगे सर बाहर वन बाई टू है, तो देखो हम किसी भी नंबर के साथ या किसी भी वैल्यू के साथ वन हमेशा होता है, तो वन को हम बाहर निकाल लेंगे, यानी कि इसको ऐसे रख लेंगे वन बाई टू, इसको हटा देंगे। किसी भी नंबर के साथ वन होता है और इसको हम वन बाई टू इस फॉर्म में राइट कर सकते हैं। तो ये वाला हमारा यहाँ पर प्रूव्ड हो गया, यहाँ पर राइट कर लेंगे हेंस प्रूव्ड। तो ये हमारा इस क्वेश्चन का आंसर हो गया। आप चाहो तो राइट डाउन कर लो या फिर वीडियो को पॉज करके स्क्रीनशॉट ले लो।
तो दोस्तों कमेंट बॉक्स में बताएं कि वीडियो आपको कैसा लगा। वीडियो अगर जरा भी पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों को भी शेयर करें। अगर इस चैनल पे आप नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब करें। हम मिलेंगे अगले वीडियो में अगले क्वेश्चन के साथ, तब तक के लिए थैंक यू क्लास।